देखिए, मैं आपको अवगत कराना चाहता हूं कि जिस दोहरे हत्याकांड की तफ्तीश पुलिस कर रही थी, उस तफ्तीश के दूसरे आरोपी जाबिद को पुलिस ने आज गिरफ्तार किया है और गिरफ्तार करने के बाद उसे पूछताछ की गई है। पूछताछ में जो कुछ भी उसने बताया है, जो सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स बताया है, उसके बारे में मैं आप लोगों को संक्षेप में अवगत कराना चाहता हूं कि उसका ये कहना है कि दोनों भाई एक बार्बर शॉप पे वहीं काम करते थे जो पीड़ित परिवार के घर के बिल्कुल सामने है। वहाँ करीब चार पाँच सालों से काम करते थे और जो भाई था उसका साजिद, उसका पीड़ित परिवार से वाकफियत भी थी, उसके यहाँ उनका आना जाना भी था। घटना के दिन की बात उसने बताई है कि वो लोग जैसे रूटीन में हर दिन वो आठ साढ़े आठ के आसपास अपने गांव से चल करके मोटरसाइकिल से आते थे। वो दोनों आए और उस दिन उनका भाई थोड़ा गुमसुम भी था, आ, साजिद की बात कह रहा हूँ। जावेद ने अपना काम नॉर्मल तरीके से शुरू किया, उसने कई लोगों की शेविंग भी की, बाल भी काटे। दस साढ़े दस के आसपास जो साजिद था उसने कहा कि उसे कुछ दिक्कत आ रही है, वो किसी डॉक्टर के यहाँ जाने की बात करके गया और करीब एक डेढ़ के आसपास वापस आया। वापस आने के बाद उसने कहा कि उसकी तबीयत ख़राब हो रही है। यहाँ पे मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहूँगा कि पूछताछ में ये भी तथ्य निकल के आए हैं कि साजिद बचपन से बहुत बीमार रहता था और उसके पिताजी ने उसको पीर और यहाँ जो छोटे सरकार और बड़े सरकार हैं वहाँ भी उसको काफ़ी ले जा करके उसको दिखाया। इनफैक्ट दस साल की उम्र में जब वो काफ़ी बीमार पड़ गया था और उसको वो ठीक नहीं हो रहा था तो उसके पिताजी ने वहाँ एक झोपड़ी डाल ली थी बड़े सरकार में और बच्चे को लेकर के वहाँ काफ़ी समय तक रहे थे उसको ठीक करने के लिए। आ, किस तरह की बीमारी थी इसके बारे में अभी हम लोग जांच पड़ताल कर रहे हैं, लेकिन ये अवश्य बताया गया है कि वो जब उसको इस तरह की दिक्कत आती थी तो वो काफ़ी अग्रेसिव हो जाता था और उस समय वो किसी के नियंत्रण में नहीं रहता था। तो ऐसा प्रतीत होता है कि वो और इस इस इमोशनल अपहीवल के टाइम पे उसने ये भी बताया है कि उसके भाई ने कि एक दो बार उसने अपने आप को डैमेज करने की भी कोशिश की। एक बार उसने चूहे मारने की दवा भी खा ली थी, जिसका आलापुर में एक डॉक्टर साहब के यहाँ इलाज भी हुआ था और अक्सर वो इस तरीके से थोड़ा वायलेंट हो जाता था और घर वालों के नियंत्रण में नहीं आता था। उस दिन जो घटनाक्रम था उसके हिसाब से डेढ़ बजे के आसपास उसने कहा कि मैं मेरी तबीयत ख़राब लग रही है और मेरा मन नहीं लग रहा है। तो फिर ये दोनों वापस सखानू चले गए और थोड़ी देर के बाद ही उसके भाई ने कहा कि भाई तुम्हारी तबीयत ख़राब नहीं लग रही तो आज हम लोग कुछ चिकन वगैरह बना के खाते हैं। लेकिन भाई के इंसिस्टेंस पे दोनों फिर वापस चले आए शहर की तरफ। आने के बाद शाम को हमें एक ऐसा भी विटनेस मिला है जो इस बात की पुष्टि कर रहा है कि इसकी तबीयत ख़राब थी और इसने ये कहा कि मैं मुझे खून की उल्टी सी होने जैसा लग रहा है और मैं कहीं जा रहा हूँ। इस बात की पुष्टि भी हुई है गवाह के बयान से। शाम को करीब पाँच साढ़े आठ पाँच के आसपास ये थोड़ी देर के लिए बाहर गया साजिद। जब लौट के आया तो उसके हाथ में एक चाकू दिखाई पड़ा। हम लोगों ने उस व्यक्ति को आइडेंटिफाई कर लिया है जिसके यहाँ से वो चाकू खरीदा गया था, उससे भी पूछताछ हो रही है। आने के बाद फिर घटना के समय दोनों ये इसने जब पूछा कि भाई तुमने ये चाकू क्यों खरीदा है, तो इसने कहा कि मैं रमज़ान के समय गोश्त वगैरह काटने का काम करूंगा, इसलिए चाकू मैं खरीद के लाया हूँ। उसके बाद दोनों इसने बताया कि मैं मुझे किसी काम से पीड़ित विनोद के यहाँ जाना है, विनोद के घर के जाने के लिए जब ये दोनों बाहर निकले तो विनोद के घर के अंदर चला गया और जा कर के उसने वहाँ घटनाक्रम को अंजाम दिया। जब इसने देखा कि वो नीचे से ही देखा कि वो खून से सने कपड़ों में वहाँ छत पे दिखाई पड़ा तो ये घबरा गया। वो नीचे आए और दोनों भाई वहाँ से जब भागने का प्रयास कर रहे थे तो पब्लिक के द्वारा उनको पकड़ने का प्रयास किया गया, लेकिन दोनों वहाँ से मौका देख करके छूट के निकल गए। उसके आगे का घटनाक्रम मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ। जावेद तो भाग ही गया था, साजिद भी भाग गया था। फिर थोड़ी देर के बाद पुलिस को जब सूचना मिली कि ब्लड स्टेन्ड कपड़ों में एक व्यक्ति शेखुपुर के जंगलों के आसपास दिखाई पड़ा है, तो पुलिस ने वहाँ घेराबंदी की और घेराबंदी में जब वो अपराधी ने भागने का प्रयास किया, पुलिस पार्टी पर फायर किया, जिसमें हमारा हमारे पुलिसकर्मी भी घायल हुए। तो जवाबी फायर में उसे गोली लगी, जिसको अस्पताल ले जाके उसका इलाज कराने का प्रयास किया गया, लेकिन जब तक वो अस्पताल पहुंचा उसकी मृत्यु हो चुकी थी। ये सीक्वेंस ऑफ इवेंट है जिसके बारे में मैं आपको अवगत कराना चाहता था। जो अभी पकड़ा गया है उसके से भी और पूछताछ की जा रही है गहराई से, और उसके द्वारा जो भी अन्य फैक्ट्स बताए गए हैं वो विवेचना का पार्ट है, जिनके बारे में हम लोग अलग से तफ्तीश कर रहे हैं।
सर, हत्या में अकेले साजिद गया था कि जावेद भी गया था इसके साथ में, कम घर के अंदर
सर सबसे पहले
दोनों साथ गए थे। जावेद का ये कहना है, देखिए हमारे पास अभी मुलजिम का वर्जन है जिसकी अभी क्रॉस चेकिंग बाकी है।
घर के अंदर
उसका कहना है कि साजिद अकेला गया था, मैं नीचे खड़ा था। आसपास के जो कुछ लोग हैं जिनसे पूछताछ की गई उनका भी ये कहना है कि जावेद वहाँ दिखाई पड़ा है।
सर हत्या का मकसद क्या है, मोटिव क्या है सर?
मोटिव क्या है सर?
हत्या मोटिव क्या था?
मोटिव के बारे में मैंने पहले भी आपको बताया है। एक बात तो ये निकल के आ रही है कि वो मानसिक रूप से थोड़ा परेशान था, अग्रेसिव नेचर का था, वायलेंट था। और ये भी बात समझ में आई है कि शादी भी उसकी बहुत दिक्कत में थी, चूँकि शादी उसकी अभी से तीन चार साल पहले हुई थी और कई कोशिशों के बावजूद भी उसकी वाइफ को बच्चा नहीं हो पा रहा था। एक तो स्टिल बॉर्न बेबी हो गया था और दो तीन बच्चे उसके पेट में ही खराब हो गए थे। ये एक बात निकल के आई है और उसकी वजह से बहुत मानसिक रूप से वो परेशान भी रहता था। इस लाइन पे भी हम लोग अपनी जांच पड़ताल कर रहे हैं।
सर क्या तंत्र मंत्र एक वजह हो सकती है हत्याकांड के पीछे?
देखिए, इस कंजक्चर पे अभी टिप्पणी करना उचित नहीं है, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि जो भी फैक्ट्स हमारे पास अभी आए हैं इस पूछताछ से, उन सारे फैक्ट्स को एग्जामिन किया जा रहा है और उनको जो भी उसमें सब्सटैंशियल फैक्ट निकल के आएंगे वो इन्वेस्टिगेशन का पार्ट बनेंगे।
इन्हीं को टारगेट क्यों किया था?
चूंकि इनके यहाँ वाकफियत थी, ऐसा लगता है, उसका प्रॉक्सिमिटी थी और आना जाना भी था, उनके दो बच्चे भी थे। अब इन सारे बिंदुओं पर हम लोग अपनी जांच पड़ताल कर रहे हैं और ये सारी बातें इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है। अभी कुछ और चीज़ें की भी जानकारी मिलने की संभावना है जिस पर हम अपनी अग्रिम कार्रवाई करेंगे।
साजिद को साजिद को जावेद लेकर भागा था, साजिद को भगाने में जावेद ने ही मदद की थी शुरुआत में।
दोनों वहां साथ में गए थे और कॉमन इंटेंट था और भागने में भी दोनों साथी थे।
सर, दोनों जावेद को पता था कि ये साजिद हत्या करने जा रहा है।
उसका कहना है, अभी तक उसने कहा है कि साहब जब वो छुरी लेके आया था तो उसने मुझे ये नहीं बताया कि वो वो हत्या करने जा रहा है, लेकिन उसके वायलेंट नेचर के बारे में उसको पता था और ये भी पता था कि जब वो घटना करने ऊपर गया, जब नीचे लौट के आया तो वो घटना करने आया था, वो दोनों साथी वहां से भागे।
सर, दोनों भागे तो क्या क्या किसी मोटिव की बात हुई जो इसने बताया कि साजिद ने कुछ बताया और भागने के बाद?
उसके विषय में अभी उसने कुछ नहीं बताया है, पूछताछ अभी जारी है और अभी और तथ्यों का पता लगाना बाकी है।
सर, एक सवाल है, जावेद जावेद जब भागा है और जब जब उसे बरेली पुलिस ने गिरफ्तार किया, उसने अपना एक वीडियो वायरल किया। उस वीडियो में साफ तौर पर कह रहा है कि वो घटनास्थल पर था ही नहीं, वो वहां पर गया ही नहीं, वो डर से भाग गया। लोगों ने उसे फोन किया कि आप तुम्हारे भाई ने इस हत्याकांड को अंजाम दिया, उसके बाद वो भाग गया दिल्ली, दिल्ली से वो फिर बरेली आए तो उसका भी एनकाउंटर ना हो जाए, तो इस बात का डर था। ये वीडियो वायरल किया गया है जावेद की ओर से।
ये वीडियो प्राप्त हुआ है जिसकी जांच हम लोग कर रहे हैं और आज उसने बरेली जनपद में एक तरीके से अपने आप को आत्मसमर्पित किया है, ये बात भी सही है। वहाँ से पुलिस उसको ला करके पूछताछ कर रही थी। घटना के बारे में उसने जो कुछ भी बताया वो उसमें शामिल था या नहीं था, ये उसका वर्जन है और जो कुछ भी हमारे पास फैक्ट्स आ रहे हैं हम उनकी जांच पड़ताल कर रहे हैं।
संगीता संगीता जो है
जावेद से संपर्क कर रहा था, वो कौन व्यक्ति
वाले कह रहे हैं कि पुलिस वहाँ पहुंची थी तभी दरवाजा खुला
और तो बाइक से लेके आया था और बाइक पे बैठा
के पुलिस को दिया है,
पुलिस को हैंडओवर किया गया है।
जब उसके पास हथियार नहीं था तो कैसे उसने पुलिस के ऊपर फायरिंग कर दी?
सर, इसमें साफ
देखिए, मैं मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, घर वालों ने आप लोगों से क्या कहा है वो एक अलग बात है। हम लोगों ने उनसे जो अलग से बात की है, पूरी जांच पड़ताल की है, वो उस इन्वेस्टिगेशन के सिलसिले में जो कुछ भी हमने अपने फैक्ट्स इकट्ठा किए हैं हम उन सब की जानकारी कर रहे हैं।
सर, इसमें कॉन्ट्रडिक्शन नहीं दिखता है कि संगीता कह रही है कि मैं उससे जिंदगी में पहली बार मिली हूँ। अभी जो javed अरेस्ट हुआ, जावेद कह रहा है कि वो उसके घर जाया करता था, रिलेशन कोर्डियल थे, आना जाना था। बहुत ज्यादा कॉन्ट्रडिक्शन है। क्या संगीता से भी सवाल नहीं किया जाना चाहिए इस मामले में?
देखिए, जैसा मैंने आपको बताया, कॉन्ट्राडिक्शंस अगर हैं तो उन सारे कॉन्ट्राडिक्शंस की जांच की जाएगी, संगीता से भी बात की जाएगी। आज उनके घर के लोगों से भी डिटेल में हम लोग की वार्ता हुई है और सारे फैक्ट्स इकट्ठा किए जा रहे हैं। विवेचना अभी पूरी तरह से ओपन है, तो अभी इसमें जितने भी फैक्ट्स आएंगे सबको एग्जामिन किया जाएगा।
पुलिस को हवाले किया गया,
पुलिस को हैंडओवर हुआ है।
सर एफ I R में भी इस बात का जिक्र है।
ये पड़ोसियों का
आपने एफ I R आप मैं आपको एफ I R के बारे में बताना चाहूंगा कि एफ I R में इस बात का जिक्र नहीं है कि पुलिस को हैंडओवर किया गया। एफ I R में इस बात का जिक्र है कि वो भीड़ के हाथों से छूट के भागा।
सर जो पहला स्टेटमेंट आया था आई जी साहब का जो स्टेटमेंट आया था उसमें उन्होंने जिक्र किया था एक आरोपी है। आई जी साहब का जो स्टेटमेंट आया था उसमें उन्होंने जिक्र किया था कि एक ही आरोपी है, उसके पीछे लगातार पुलिस प्रयास कर रही है उसे पकड़ने का।
देखिए, मौके पे जो स्टेटमेंट आया और मौके पे जो जानकारी हुई, आप जानते हैं कि विवेचना जैसे जैसे बढ़ती है उसमें नए फैक्ट सामने आते हैं। जो फर्स्ट फैक्ट
है भागा था वो ये लिखा हुआ है एफ I R में, आप इस बात को मानते हैं? उसके पास से चाकू बरामद हुआ था, वो murder करके जब गया था, तमंचा उसके पास कहां से आया?
आपके पास जो एफ I R है वो एफ I R हमारे पास भी है, it's an official document, और उसी और डॉक्यूमेंट को मैं कोट कर रहा हूं कि वो भीड़ के हाथों से निकल कर भागा, उसमें पुलिस का कोई जिक्र नहीं है कहीं पे। ये आसपास के बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें कह रहे हैं।
सर,
कितनी दूर तक साथ भागे थे?
सर इस पूरे मामले सर इस पूरे मामले में दो अहम सवाल है, उनके क्लियर जवाब होने चाहिए।
इसके विषय में भी जांच पड़ताल कर रही है।
पहला कि जावेद और साजिद उसके घर में क्यों गए, एक ये सबसे इंपॉर्टेंट, इसको इलेबोरेट कर दीजिए। और दूसरा क्या मोटिव था, जावेद को भी पता था या अचानक है ये मोटिव? और दोनों
देखिए, आपके दोनों सवाल जो हैं वो दोनों सवाल के, के बारे में ये बताना चाहूंगा कि साजिद इस प्री कंसीव्ड इंटेंट के साथ गया था कि उसको ये घटना करनी है। जावेद अभी इस बात को कह रहे हैं कि उनको ये पता नहीं था, हम उनकी बात को रिलाई नहीं कर रहे हैं, हम इसके बारे में भी और जांच पड़ताल कर रहे हैं, हम उनसे पूछताछ करें, वो हमारे पास है। इसमें भी सच्चाई निकल के आई है। एक मिनट में आपको दूसरी बात कर
रहा था सर, सर्विलांस भी तो आपने अभी तक पूरी रिपोर्ट आ रही होगी सी डी आर की, क्या वो उस समय
उसको स्टडी किया जा रहा है। देखिए देखिए सर्विलांस की रिपोर्ट्स को यहाँ हम उजागर नहीं कर सकते, हम उसको स्टडी कर रहे हैं और जो अपराधियों के द्वारा जो जो जावेद के द्वारा जो बताया जा रहा है उसको हम कॉरोबरेट करा रहे हैं उस बात से। ये सब इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है।
क्या ये फैसला में छुपा हुआ था अपने साले के यहाँ? क्या पुलिस गिरफ्तार है?
अगर आप लोग बारी बारी पूछेंगे तो मैं बता पाऊंगा।
पुलिस उसको गिरफ्तार नहीं कर पाई, बरेली में जाकर सरेंडर किया है।
एक
सर बच्चों सर बच्चों बच्चों को ही क्यों टारगेट किया? अगर ये घर में गया था एग्रेसिव था तो बच्चों को टारगेट क्यों किया?
देखिए, मैंने आपको बताया, एक मिनट एक मिनट, मैंने आपको बताया जो फैक्ट्स हमारे पास हैं, जितने भी फैक्ट्स मेरे पास निकल के आए हैं वो फैक्ट्स मैंने भी आपको यहाँ बताए हैं। बाकी जो फैक्ट्स मेरे पास हैं they need examination, उनका जवाब मैं अभी इसी समय आपको दे पाने के लिए सक्षम नहीं हूँ। I need some more investigation, वो करने के बाद ही मैं आपके बाकी सवालों के जवाब दे पाऊंगा। अभी तक जो मेरे पास फैक्ट्स थे, एक सेकंड एक सेकंड, अभी तक जो मेरे पास फैक्ट्स थे, अभी तक जो मेरे, आप लोग अभी सवाल और पूछेंगे और सवाल काफी पूछेंगे, मैं जानता हूँ, जो फैक्ट्स थे, जो सीक्वेंस ऑफ इवेंट था, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मेरे ख्याल से आप लोग बारी
जवाब में चीजें क्लियर है। साजिद ने जावेद को क्या बोला कि उनके यहाँ हम क्यों चल रहे हैं?
Yes.
ये
क्यों गया,
जाने
का क्या मोटिव बताया सर? जावेद ने कुछ बताया?
उसने जाने का अभी जो जावेद का जो स्टेटमेंट हमारे पास है उसके हिसाब से उसने जाने का कोई मोटिव नहीं बताया। उसने बोला हम वहां चलते हैं और जब वहां गया तो उसने ये घटना करते हुए उसको देखा।
सर पाँच ये सब पाँच हजार की दास्तान क्या है? मानसिक स्थिति अगर
पाँच हजार के दास्तान के बारे में
एक सवाल यह है कि घटना छत पे हुई है, वो नीचे था, छत से कहीं ही दिखता नहीं है कि वहां पर।
नहीं नहीं छत नहीं, नहीं ये आपका कहना है, छत से अगर कोई आदमी नीचे ओवरलुक करता है तो उसको दिखाई पड़ता है।
कि हाथ में चाकू था, फिर जब एनकाउंटर आपने किया उसके पास से पिस्टल बरामद किया गया है, तो क्या वो पिस्टल रास्ते में खरीदा या किसने दिया? जब उसके पास पिस्टल था वो पिस्टल से हत्या कर सकता था, चाकू का इस्तेमाल किया किया और ऐसा इस तरह के चौदह बार वार किया, यानी उसके मन में नफरत था बच्चों के प्रति।
और सर
देखिए अब उसके दिमाग में क्या था, मैंने कहा ना कि जो आपके सवालात हैं, देखिए जो आपके सवालात हैं उन सवालों के जवाब मैं और इन्वेस्टिगेशन के बाद ही दे पाऊंगा। अभी तक जो सीक्वेंस ऑफ इवेंट है मैंने आपको बता दिया। जावेद से पूछताछ अभी चल रही है, अभी और फैक्ट्स निकल के आएंगे।
परिवार कह रहा है कि वो पूरे परिवार को मारने आया था, वो तीसरे बच्चे को भी मार देता, उनकी माँ संगीता को भी मार देता।
सर जावेद का एक बयान जो आप कह रहे हैं कि उसने देखा उसने देखा ऊपर से उतरते हुए, वो खून से सना था, वहां से कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि उसे नजर आ जाएगा, और उनकी माँ, उनकी बहन, दादी सब बाहर आ गई थी, तो जावेद का इंतजार कर रहा था कि वो नीचे आए।
देखिए ये आपका वर्जन है जो नहीं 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 ये जो जावेद का वर्जन है वो मैंने आपको बताया, वो ऊपर से नीचे देख पाया नहीं देख पाया, नीचे से ऊपर देख पाता नहीं देख पाता, ये सब तो मौके पे सीन को रिक्रिएट करने के बाद ही पता चलेगा। यहाँ बैठ के हम इसको नहीं बता सकते।
जावेद को क्यों नहीं पकड़ा जब जावेद बाहर?
जैसा मैंने आपको बताया कि इन्वेस्टिगेशन के सारे पहलू भी खुले हैं, जो बिंदु आप लोगों ने बताए हैं उनको भी देखा जाएगा।
बच्चों की मौत हुई, जैसा कि उनकी पत्नी ने बताया कि उनके बच्चे पैदा होते ही एक साल पहले और दो साल पहले बच्चे मरे, तो क्या इस एंगल पर भी आप जांच कर रहे हैं? उसे क्या इस वजह से बच्चों से नफरत थी या किसी ने उसे बोला था?
मैंने ये, ये एक बहुत महत्वपूर्ण जो आपने कहा ये एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है। उसका मानसिक रूप से उद्वेलित हो जाना हर बात पे, उसका बचपन जो पीरों और छोटे सरकार में काफ़ी समय बीता और वहाँ पे, और वो बहुत डिवाउट टाइप का भी आदमी, उसके भाई ने बताया है कि वो अक्सर वहाँ जा कर के मत्था टेकता था, वहाँ पे जा कर के जो भी अपना उसको करना होता था पूजा अर्चना वो करता था।
सर दिमागी स्थिति खराब थी, लेकिन फिर उसने सर बच्चों को ही क्यों चुना, माँ को क्यों नहीं चुना? काफी देर बैठा रहा।
जो उसके उसके एक मिनट एक मिनट एक मिनट उसके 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 जो उसका जो मेंटल स्टेट था उसके बारे में जो उसके भाई ने बताया है उसको भी हम वेरीफाई कर रहे हैं। अब तक जो बातें निकल के आई हैं, हमने आ, उनके घर वालों से भी बात की है उसकी मेंटल स्टेट के बारे में, और ये सारी चीजें जो वो बता रहा है ये they are all subject to verification.
अभी मैं आपको ये बता रहा हूं जो उसके द्वारा फैक्ट सप्लाई किए गए हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं, एक मिनट, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो जो कह रहा है बिल्कुल सही है। मैंने आपको बताया कि जो कुछ भी वो कह रहा है या यहां तक कि पीड़ित के घर वाले भी जो कह रहे हैं, they all are subject to examination. हम सारी बातों को सुनेंगे, उनकी जांच करेंगे, अपने इन्वेस्टिगेशन में उसको शामिल करेंगे और उसके बाद ही अपनी इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ाएंगे। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस
सर, जैसे आप कह रहे हैं वेरीफाई करेंगे, और आपके जवाब में लेकिन एक चीज इंपॉर्टेंट है जो आप कह रहे हैं कि वो बहुत ज्यादा समय पीर में बिताता था या कोई तंत्र मंत्र, तो आप चेक करेंगे। अभी तक क्या किसी ऐसे बाबा की या किसी की कोई ऐसी डिटेल मिल पाई है?
अभी ऐसे किसी बाबा की डिटेल नहीं, नहीं अभी ऐसे किसी बाबा की, किसी स्पेसिफिक बाबा की डिटेल नहीं मिल पाई है। ये पता चला है कि वो तीन जगहों पे उसका समय ज्यादा जाता था। आ, ये वो तीनों जगह यहीं पे हैं, छोटे सरकार, बड़े सरकार और एक नवादा के पास एक और मजार है, जहां इन तीन जगहों को अक्सर फ्रिक्वेंट किया करता था। अभी तक ये बातें समझ आई।
दो साल उसको यहाँ दुकान करे हो गए थे, किसी भी ग्राहक को उसने आहत नहीं किया, मानसिक स्थिति खराब थी, किसी ग्राहक का कान नहीं कटा, किसी ग्राहक का गला नहीं कटा, किसी की नाक नहीं कटी, तो ऐसी कैसी मानसिक?
जैसा कि मैंने आपको बताया, मानसिक स्थिति खराब थी, मैंने ये आपको नहीं कहा। मैंने कहा कि उसके घर वालों के द्वारा बताया गया है कि वो वायलेंट नेचर का आदमी था, उसकी तबीयत खराब हो जाती थी। ये सब्जेक्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, हम इसके बारे में जितना उसके द्वारा बताया गया वो मैं आपको बता रहा हूँ। मैं अपनी तरफ से मैं अपनी तरफ से कोई सब्जेक्टिव स्टेटमेंट आपको नहीं दे रहा हूँ कि उसकी मानसिक स्थिति खराब थी, हमें मान के चल रहा है। ये एक नया फैक्ट निकल के आया है, ये एक नया फैक्ट निकल के आएगा जिसको हम एग्जामिन कर रहे हैं।
सर, सीन कब रिक्रिएट किया जाएगा? स्पॉट पे सीन का रिक्रिएशन कब होगा?
उसको हम लोग बहुत जल्दी कर लेंगे, हम अपनी फॉरेंसिक टीम को बुला रहे हैं और बहुत जल्दी कर लेंगे।
सीक्वेंस ऑफ क्राइम में दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जैसा कि संगीता ने कहा कि जावेद गेट पर खड़ा हुआ था और वो पैसे लेने गई, तो क्या जावेद ने ये पांच हजार रुपए वाले मांगने की बात, क्योंकि दोनों गेट पर खड़े होंगे, कि उसने साजिद ने पांच हजार मांगे, संगीता गई लेने या नहीं गई, या जावेद बच्चों को ऊपर लेकर के गया, क्या इस सीक्वेंस पर उसने कुछ बताया क्योंकि वो गेट पर खड़ा हुआ था?
इस इस विषय पर अभी तक उसने कुछ नहीं बताया है। उसका ये कहना है कि दोनों भाइयों में आ, काम दोनों अपना करते थे और कुछ बातें वो लोग शेयर करते थे, कुछ बातें शेयर नहीं भी करते थे। इसके बाद इस फैक्ट के बारे में उसने अभी तक कुछ नहीं बताया।
क्या नार्को करवाया जाएगा सर जावेद का?
उतर के दोनों बच्चों की हत्या करने के बाद जब साजिद उतरा है तो उसने बोला मैंने अपना काम पूरा किया। क्या कुछ ये टारगेट था, साजिश थी?
ये सब्जेक्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, इसके बारे में
पत्नी का कहना है साजिद की कि जावेद बिल्कुल ठीक था, हमारे इंटरव्यू में उसने कहा है चार साल शादी को हो गए थे, बहुत खुशी के साथ वो रह रहे थे, आठ दिन पहले बातचीत भी हुई थी, किसी भी तरह का कोई बीमारी या नर्वसनेस नहीं दिखा था। तो क्या आपकी उसकी पत्नी से भी बातचीत हुई है? क्या आपने
उसकी पत्नी से बात करने के लिए भी एक टीम गई हुई है, उसकी पत्नी से भी पूछताछ की जा रही है।
क्या उनके पिता और चाचा ने कंफर्म किया सर आपको कि वो बीमार है?
सर जावेद का नार्को कराया जाएगा सर, और पूरा सीन रिक्रिएट कराया जाएगा,
सीन भी रिक्रिएट कराया जाएगा और अगर नार्को की आवश्यकता पड़ेगी तो उसको भी कराया जाएगा। ये सारी बातें। हाँ
सर, दादी सर, बच्चों की दादी, बच्चों की माँ, इन दोनों के जो स्टेटमेंट, शुरुआत में जो मीडिया स्टेटमेंट है और उसके बाद जो एफ I R जो विनोद जी ने करवाई है, उसमें पैसों को लेकर जो जिक्र है वो बिल्कुल उल्टा है कि पहले मां के लगातार ये स्टेटमेंट थे कि उन्होंने पैसे दे दिए थे, वो पैसे लेके छत पे चला गया, और एफ I R में लिखा हुआ है कि वो पैसे लेने जब अंदर से बात गेट पर आई तब ये लोग जीने में खड़े हुए थे, खून से लथपथ दोनों। तो इनका जो इतना विरोधाभास इनके बयानों में है, उसको लेकर परिवार से अभी तक आप लोगों ने पूछताछ की है कि इतना विरोधाभास क्यों है?
परिवार के लोगों से अलग से पूछताछ की जाएगी। अभी थोड़ा वो पीड़ित पक्ष है और पुलिस भी अभी इन अभियुक्तों के पीछे भाग रही थी इनको गिरफ्तार करने के लिए। विवेचना के लिए अब हमारे पास जो समय है उसमें हम परिवार के लोगों से भी पूछताछ करेंगे। जो विरोधाभासों की बात आप लोग कह रहे हैं उनके बारे में भी उनसे भी बातचीत की जाएगी और एफ I R के एक एक पहलू को बहुत ध्यान से देखा जाएगा।
एक बात एक बात पूरा घटनाक्रम जो है
कोर्ट में कब पेश किया जाएगा?
उसकी लिखा पढ़ी अभी हम लोग कराएंगे, उसके बाद उसको पेश किया जाएगा।
सर, सर एक नया एंगल सामने आया है, आसपास के लोगों से बातचीत में ये पता चला है कि एक महिला जो थी जिसको साजिद ने इनके घर पर रेंट पर दिलवाया था, उसके बाद चूंकि उसी वजह से साजिद और जावेद का उस घर में आना जाना हुआ और उसके बाद विनोद ने उस महिला को अपने घर से निकाल दिया या रेंट से बाहर, क्या ये एक वजह हो सकती है इसके पीछे?
सर एक बात
देखिए, ये फैक्ट्स जो आप लोग बता रहे हैं इनमें बहुत सारे फैक्ट्स अभी हम लोग के पास नहीं आए हैं, आप लोग के पास आए हैं। जो भी आप बता रहे हैं उन सारे बिंदुओं को हम लोग जांच करके और उस पर अगर कोई तथ्य निकल के आता है तो फिर हम उस पर अपनी
सर अब तक का जो घटनाक्रम है सर एक बार सिलसिलेवार तरीके से सर आप बता दीजिए।
वो मैं आपको बता चुका हूँ, वो मैं आपको एक बार बता चुका हूँ। बाकी का प्रेस नोट आपके पास आ जाएगा, आप
सदस्य ने कहा है कि मानसिक रूप से वो बीमार था या अग्रेशन में आ जाता था, क्या पापा ने कहा है, चाचा ने कहा है, जावेद ने भी कहा है?
ये बात उसके भाई जावेद ने कही है, उसके चाचा ने भी इस बात की पुष्टि की।
वायलेंट होता था जावेद को पता था और वो बीमार था उस दिन, वो कह रहा था, उसके बावजूद जावेद उसको लेकर गया विनोद के पास या वो दोनों गए। इसमें आपको कुछ कॉन्ट्राडिक्ट नहीं लग रहा है कि जब वो बीमार था डेढ़ बजे के?
देखिए मैडम, मुझे क्या लग रहा है ये मैटर नहीं करता, वो क्या कह रहा है ये मैटर करता है। ये मेरा कोई सब्जेक्टिव नहीं नहीं आप समझिए, ये मेरा कोई सब्जेक्टिव स्टेटमेंट इसमें नहीं है। मुझे क्या मैटर, ये इस, ये मेरा मैटर नहीं है। जो अक्यूज ने जो बताया है it is subject to investigation. मैंने आपको फैक्ट्स बताए हैं जो उसके द्वारा बताए गए हैं और उन फैक्ट्स का एग्जामिनेशन भी जरूरी है, जिसके लिए हम लोगों को समय चाहिए। जो भी फैक्ट्स उसके द्वारा बताए गए हैं, जो मैं आपको पहले से बता रहा हूँ, एक सेकंड मैं अपनी बात पूरी कर लूँ। जो भी फैक्ट्स आप लोग बता रहे हैं या जो भी, एक सेकंड, जो, जो आपके सारे सवालों का मेरे पास अब जो मैंने काफी आपसे बातें कर ली हैं और मैं आपको एक बात जो बताना चाहता हूँ उसको कृपया आप लोग ध्यान सुन लें। जो भी फैक्ट्स हमारे पास निकलते हैं, जो भी हमारे पास, मेरा ये कहना है कि हमारे पास बहुत सारे फैक्ट्स हैं। कुछ फैक्ट्स मीडिया के आप लोगों ने हम लोग को दिए हैं, कुछ आसपास के लोगों से निकल के आ रही हैं बातें, घर वालों ने भी हमें कुछ बात बताई है, एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट हमारे पास एफ I R का है और अक्यूज से हमने बात की है।
ये सारे फैक्ट्स जो निकल के आ रहे हैं, ये जो ये जो प्लेथोरा ऑफ फैक्ट्स हैं, इनको हम सिलसिलेवार ढंग से बैठ करके अभी एग्जामिन करना हमारे लिए अभी जरूरी है। इसके अलावा जैसा आप लोगों ने कहा, there is a part of electronic surveillance also, वो बातें फिर उनको उस तरीके से भी वेरीफाई किया जाएगा। इन्वेस्टिगेशन अभी ओपन है, हर तरीके से अभी विवेचना में छानबीन करके जो भी फैक्ट्स निकल के आएंगे, मैं बस आपको ये बताना चाहता हूँ कि उन्हीं फैक्ट्स के आधार पर पुलिस अपनी कार्रवाई करेगी। बाकी बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी बातें कही हैं, उनमें से बहुत सारी बातों को हमने कुछ वेरीफाई कर लिया है, वो बातें सही नहीं पाई गई हैं। कुछ बातों पर एग्जामिनेशन अभी चालू है जिनके बारे में during the course of investigation अभी हम बताना उचित नहीं समझते। वो बातें जब पुख्ता हो जाएंगी हम आपको जरूर उनके बारे में अप्राइज कराएंगे।
सर, प्राइमा फेसी अगर मैं बात करूं मोटिव की, तो आप ये कहना चाहते हैं कि मानसिक रूप से चूंकि वो बीमार था।
अभी मोटिव के बारे में हम लोगों ने आपसे कुछ भी नहीं कहा है। एफ I R में जो मोटिव लिखाया गया है उस मोटिव पे भी आप लोगों ने, आपके बहुत सारे सवाल हैं, उसके बारे में हम अभी जांच पड़ताल कर रहे हैं। आज एक पूछताछ में नया फैक्ट निकल के आया है उसके मानसिक स्थिति का, उसकी बीमारी का, और वो जो भी जहां पीर यहाँ जहां जहां भी जाता था वो वो भी सब्जेक्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन है। जिस डॉक्टर के यहाँ उसने इलाज कराया, जब वो उसने एक बार ये घटना बताई कि उसने जहर खा लिया था और एक डॉक्टर के यहाँ इलाज कराया था, अभी वो भी सब्जेक्ट टू एग्जामिनेशन है। तो बहुत सारी अभी ऐसे पहलू हैं इस विवेचना के जिनके बारे में समय से पहले अभी कुछ कहना उचित नहीं है। We need some time.
sir ये दुकान सर ये दुकान किराए की दुकान थी, ये किराए की दुकान थी।
पैसा देके हो सकता है कि हत्या कराई हो, पैसा देके किसी से हत्या कराई हो, क्या ये भी एंगल आप इसमें देखेंगे?
इसके बारे में भी पूछताछ की जाएगी। हत्या कराने के पीछे भी क्या मोटिव हो सकता है, इसके बारे में भी उनके घर वालों से डिटेल में पूछताछ की जाएगी।
सर, फरारी के दौरान जावेद कहां कहां छिपा था, किसके किसके पास गया था और कैसे बरेली तक पहुंचा सर?
देखिए, उसने सिर्फ ये बताया है कि घटना के बाद वो भाग करके सबसे पहले अपने ससुराल में गया, ससुराल के बाद वो दिल्ली चला गया और दिल्ली से फिर उसको किसी ने ये बताया कि भाई आप चूंकि पुलिस का इतना दबाव है, इनाम भी उस पर हो चुका है, तो उसने फिर अपने आप को, जिसने भी उसको मशवरा दिया हो, ये उसको उचित लगा कि मैं अपने आप को पुलिस के हवाले कर दूं। जनपद बदायूं में उसने अपने आप को पुलिस के हवाले नहीं किया। बरेली जनपद में उसने बारादरी थाने की एक चौकी, वहां उसने अपने आप को सरेंडर किया, जहां से हमारी पुलिस उसको लेके आई है।
सर, उसकी ये दुकान जहां पर ये काम करते थे, क्या ये किराए पर थी दुकान, ये यहाँ पर सिर्फ किसी और की दुकान पर काम करते थे या इनकी कुछ अपनी दुकानें हैं? क्योंकि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि इनकी दुकान के बाहर हिंदू देवी देवताओं की फोटो लगी हुई थी और हाथ में कलावा भी पहनते थे ये कई लोगों को बरगलाने के लिए। क्या ये खबरें वेरीफाई है?
देखिए, जैसा आपने मैंने आपको बताया, आप जो कह रहे हैं कि कुछ लोगों ने कहा है, तो जो भी लोगों ने कहा है हम सब उन बातों के एग्जामिनेशन कर रहे हैं और बिना उनको जांचे पड़ताल किए, बिना उनको तथ्य तथ्यात्मक रूप से देखे, इसमें कुछ भी कहना उचित नहीं।
सर, साजिद साजिद और जावेद के फादर का भी कोई क्रिमिनल
सर, बहुत सारे लोग
प्रॉपर स्पॉट क्या था
रिकॉर्ड है, इस तरीके की भी चर्चा है कि वो उनके खिलाफ क्रिमिनल रिकॉर्ड थे, वो वहां से यहाँ तक लाया गया।
देखिए, हमारे जो सरकारी डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जो थाने का डॉक्यूमेंट है, उसमें उनके खिलाफ कोई मुकदमा नहीं है, लेकिन अन्य थानों से भी पता किया जा रहा है कि इसके पहले जहां वो रहते थे, कुछ इस तरह की भी बात निकल के आई है कि जहां वो पहले रहते थे वहां भी, लेकिन वो उसी थाना क्षेत्र के दूसरे गांव में रहते थे और वो बात आज से करीब पैंतीस साल पुरानी है। तो थाने के रिकॉर्ड में कोई बात निकल के नहीं आई है, लेकिन बाकी रिकॉर्ड अभी हम और चेक करा रहे हैं और कोई बात निकल के आएगी तो आप लोग को बताया जाएगा।
सर? क्या encounter था स्पॉट?
था, लेकिन लेकिन परिवार कहना है कि वो उस दिन पहली बार आया था।
जैसा मैंने आपको बताया, कई तरह के कॉन्ट्राडिक्शंस हैं, तो इनके बारे में मैं जांच पड़ताल के बाद ही बता पाऊंगा।
सर एक आखिरी सवाल
आपके पास परिवार का वर्जन है, हमारे पास मुलजिम का वर्जन है।
सर, एनकाउंटर की exact location क्या है sir?
It needs cross examination. Ji,
sir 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 sir
Encounter की एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ पर है?
शेखुपुरा के जंगल के पास है।
सर एक छोटा सा क्लियर कर दीजिए, बहुत सारी कंफ्यूजन चल रहा है, मिसकंसेप्शन चल रहा है कि जब वो हत्या कर बड़ा सा, हाँ करेक्ट, नीचे जब वो आया उसके बाद सर वो चाकू लेकर आया, पुलिस के हाथ से वो भागा था, लोगों के बीच से वो भागा था, क्या पुलिस उसे पकड़ नहीं पाई थी?
छोटा सा नहीं, बड़ा सा कंफ्यूज
और इनकाउंटर का जो पूरा सीन है वो सर एक बार प्लीज और टाइम फ्रेम के साथ।
और टाइम फ्रेम के साथ
देखिए, बहुत डिटेल में तो मैं आपको जो बता चुका हूं, उसके अलावा मुझे इसमें सिर्फ यही ऐड करना है कि वो जब नीचे आया, भीड़ ने उसको पकड़ने का प्रयास किया, वो भीड़ से निकल के भागा। It is a part of the F I R. आपको लोगों ने क्या बताया है वो आप बता रहे हैं, हम उसको एग्जामिन करेंगे। उस समय पुलिस वहां नहीं थी।
सर एफ I R में लिखा है कि पुलिस को सौंपा गया है।
आपके पास अगर एफ I R है तो आप दिखा दीजिए, आप पढ़ लीजिए, उसके बाद सवाल कर लीजिए।
सर चाकू चाकू उसके पास सर तमंचा कहाँ से आया?
ये भी सब्जेक्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन है।
सर जो चाकू है वो क्या सब्जी काटने वाला घरेलू चाकू है या स्पेसिफिक कोई
पशु काटने
नहीं नहीं, वो वो चाकू है, वो जहां से लिया है उसने, मैंने आपको बताया, उस व्यक्ति को हमने आइडेंटिफाई कर लिया, उससे पूछताछ की जा रही है, वो कहाँ से लिया, कितने बजे खरीदा, ये फैक्ट्स हमारे पास है।
सर पशु काटने वाला चाकू
कौन सा चाकू है सर? एनकाउंटर
चाकू है, धारदार हथियार है, अब उससे आप क्या क्या काट सकते हैं, अब ये तो
सर एनकाउंटर का एक बार आप सीक्वेंस बता सकते हैं, जब वो फरार हुआ तो
उसके बाद से
देखिए नहीं, ये सब्जेक्ट ऑफ उसके एनकाउंटर के बारे में एक मजिस्ट्रियल इंक्वायरी चल रही है, वो मेरी रिक्वेस्ट पे ही चल रही है। उसके बारे में कुछ भी बताना वो उस इंक्वायरी को वायलेट करना होगा, उसके इंटीग्रिटी को वायलेट करना होगा, मैं उसके बारे में कुछ नहीं बता पाऊंगा।
जो पहले रंजिश की बात हो रही थी, हालांकि आप कह रहे हैं कि मोटिव फिलहाल एफ I R के हिसाब से आप जांच कर रहे हैं, पांच हजार रुपए या दस हजार रुपए जो भी है, पैसों के अलावा पिता से या मां से साजिद का कोई पर्सनल दुश्मनी या पर्सनल किसी भी तरह का कोई इशू,
इस तरह की कोई बात उनके घर वालों ने किसी रंजिश की कोई बात नहीं बताई है। जावेद ने भी अभी इस तरह की कोई बात नहीं बताई।
इनके कॉल डिटेल में कुछ खुलासा हुआ?
कॉल डिटेल को भी स्टडी किया जा रहा है।
साजिद सर किसी से बात कर रहा था, ये भी आसपास के लोग बता रहे हैं कि उन्होंने देखा था दरवाजे से, जब आ, आपका वर्जन अलग है, घर वाले ये बता रहे हैं कि हमने दरवाजा बाहर से बंद किया था और वो लगातार फोन पे किसी से बात कर रहा था, तो क्या कॉल डिटेल में कोई जानकारी मिली है कि murder?
जैसा मैंने आपको बताया, कॉल डिटेल को हम स्टडी कर रहे हैं, अगर कोई ऐसी बात निकल के आई है तो उसको भी हम उस पर अपनी अगली इन्वेस्टिगेशन करेंगे।
सर जावेद को लगातार की सूचना दे रहा था, उसके बारे में कुछ पता चल पाया? जावेद से लगातार कौन कनेक्शन में था कि एनकाउंटर हुआ है उसके बाद में इनाम घोषणा हुई है?
वो भी उस पर उस पर भी तफ्तीश चल रही है।
सर सर हमारा एक और आखिरी सवाल है ये, अब हम आखिरी सवाल अपना करेंगे।
सर जावेद के अभी तक स्टेटमेंट से मोटिव क्या क्लियर हुआ है?
murder सीक्वेंस में सबसे इंपॉर्टेंट एक मोटिव था जो अभी तक क्लियर नहीं हो पाया। हमारा सवाल ये है कि जब साजिद जावेद को अपने साथ लेकर के गया, दोनों गेट पर पहुंचे, मैं दोबारा इस चीज को थोड़ा एलोबरेट करके पूछ रहा हूं, जब दोनों वहां पर पहुंचे, मां ने दरवाजा खोला, क्या बातचीत हुई, क्या साजिद ने बचाया, और वो साजिद जब बच्चों को लेकर के ऊपर गया तो जावेद ने क्या देखा या सुना, और जब बच्चों के ऊपर हत्या हो रही थी और वो नीचे खड़ा हुआ था तो क्या चीख पुकार की आवाज उसने सुनी?
क्या क्योंकि छत पे जाने के बाद अगर चीख होगा तो मां भी पहुंचती होगी देखने के लिए।
देखिए, मैं आपको फिर से बता रहा हूं, एक एक मिनट एक मिनट मैं नहीं, देखिए आप आप जो सवाल कर रहे हैं वो आ, उन सारे सवालों के बारे में मुझे सिर्फ ये कहना है कि जावेद का वर्जन हमारे पास है। जावेद का जो कहना था वो हमने आपको बताया कि जावेद नीचे खड़ा था, साजिद ऊपर गया, उसने घटना की, नीचे लौट के आया और दोनों वहां से भागे। इस बीच के जो माइन्यूट डिटेल्स हैं जो आप पूछ रहे हैं, इनके बारे में जो भी विरोधाभास है उसके बारे में अभी हम जांच पड़ताल कर रहे हैं, घर वालों से भी बात कर रहे हैं, जावेद भी अभी हमारे पास है, उनसे भी बात हो रही है और अन्य बाकी आसपास के जो लोग हैं उनसे बात करके जो भी फैक्ट्स निकल के आएंगे उसमें हम अपनी अपनी कार्रवाई करेंगे।
एक लास्ट सवाल, एक लास्ट सवाल भैया, एक एक लास्ट सवाल ये, जैसे आपने कहा था आपका वर्जन जो है कि साजिद ऊपर गया, लेकिन उस केस का जो मेन एक्यूज है, जो बच्चा पीयूष, उसका कहना यह है जावेद ऊपर गया।
बच्चों के पिता का कहना है ये दोनों लोग नहीं, केवल इनके साथ में और भी लोग शामिल हैं घटना में।
देखिए, मैं फिर से कह रहा हूं, बच्चे ने क्या कहा, आपके और लोगों ने क्या कहा, जो हमारे पास फैक्ट्स है मैंने आपको बताया। हमारे पास फैक्ट्स है कि साजिद ऊपर गया, साजिद ने घटना की और साजिद के द्वारा ही घटना कारित की गई।
सर जावेद के
जिस बच्चे ने जिस बच्चे ने जिस बच्चे ने जिस बच्चे ने पूरा घटनाक्रम
घटना में और लोग भी शामिल हैं क्या सर? घटना में क्या सर और लोग भी शामिल थे?
पुलिस को क्या लग रहा है कि क्या
देखा है।
सर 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 हमारा यही सवाल है जो अभी नहीं हो रहा है, मैं एक बार फिर पूछना चाहता हूं।
घटना के पीछे क्या कारण रहा होगा?
आपने इंटरोगेशन की, उससे एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा जो भी, उससे आपने सीन ऑफ क्राइम पूछा होगा कि इवेंट क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ, तो वही इवेंट की सिर्फ एक लाइन जो आप कह रहे हैं कि हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे, उसने कुछ तो बताया होगा सर कि मैं खड़ा था, वो गया, आपने आवाज सुनी, बस इतना जानना।
उसने सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स में जो बातें बताई मैंने आपको सब वर्बेटिम बताई हैं। अभी उसे पूछताछ जारी है और भी कोई बातचीत निकल के आएगी वो आपको बताया जाएगा।
अच्छा सर, ये तो हो गया जो उसने आपको बताया। आप लोगों की अब तक की जो क्राइम सीन की जांच है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।